नमस्ते, welcome back to my channel Abhipreeykrishna और स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। और आज हम बनाने वाले हैं कुछ बढ़िया बढ़िया से डी आई वाइज। और तो चलिए फटाफट से फर्स्ट डी आई वाई अपना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ले ली है मैंने पुट्टी और पुट्टी को मैंने थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा उसका डो फॉर्म में उसको मिक्स कर लिया है। जैसे हमारा आटा होता है उस तरीके से हमने इसको गूँथ लिया है और थोड़ा सा ऑयल ऐड करके हमने इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। और अब हम बनाएंगे, जैसे हम लिप्पन आर्ट करते हैं उसी तरीके से हमने इसको रेडी कर लिया है। और हम बनाने वाले हैं एक कुल्हड़ होता है जो जैसे लस्सी वगैरह जब आती है तो उसके साथ में आता है, उसी पे हम डिज़ाइन बनाने वाले हैं। जैसे हम लिप्पन आर्ट बनाते हैं उस तरीके से। तो उसको हल्के हाथ से हमें बेल लेना है थोड़ा थोड़ा और जैसी भी डिज़ाइन आपको बनानी हो उस तरीके से आप डिज़ाइन बना लीजिए या ड्रॉ कर लीजिए पहले से। और थोड़ा सा ग्लू लगा के उसके ऊपर आप स्टिक कर लीजिए। आप जैसी भी डिज़ाइन बनाना चाहें उस हिसाब से आप डिज़ाइन बना सकते हैं। यहाँ पे मैं बहुत ही सिंपल और हल्की हल्की ही डिज़ाइन बना रही हूँ। और इस तरीके से आप छोटे छोटे लीव के शेप दे सकते हैं। आप आप मन चाहा शेप आप दे सकते हैं जैसा आप देना चाहें। तो यहाँ पे मैंने लीफ इस तरीके से बना ली थी और इस बनने के बाद इसको हमने सूखने के लिए छोड़ दिया। जब तक ये कम्प्लीटली ड्राई नहीं हो गया तब तक हमने इस पर कुछ नहीं किया। तो इसको एक से दो दिन अच्छे से सूखने के लिए चाहिए और जब ये अच्छे से सूख जाए फिर इसके ऊपर हम कर देंगे जैसो। और जैसो सूखने के बाद हम इसके ऊपर जो है अपने मनचाहा कलर जैसा आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप इसको पेंट कर लीजिए। तो मैंने देखिए यहाँ पे इस तरीके से इसको पेंट कर लिया है और हमारा कितना सुंदर सा पॉट बन के रेडी है। आप इसको इसको कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे फ्लावर पॉट की तरह या और भी किसी तरीके से। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट डीआईवाई की तरफ। तो यहाँ पे मैंने लिया है सीमेंट, वाइट सीमेंट, और मैंने इसको पानी डाल के इसको एक पेस्ट के फॉर्म में हमें रेडी करना है, क्योंकि हम इसे पॉट बनाने वाले हैं। तो हमें इसको बहुत पतला नहीं करना है, हमें बहुत थिक नहीं रखना है। और आप जैसे देख पा रहे हैं इस तरीके से आप इसी फॉर्म में इसको रेडी कर लीजिए। और फिर हमको ले लेना है अपना जिस तरीके से जिस तरीके का हम पॉट बनाना चाहते हैं उस तरीके का जैसा शेप हम चाहते हैं उस तरीके से हमें वो चीज़ ले लेनी है। तो यहाँ पे मैंने एक कार्डबोर्ड ले लिया था, ये साबुन वगैरह का था तो, और उसके बीच में मैंने एक बॉटल लगा दी है। और चारों तरफ से हम इसको अच्छे से जितना ऊंचा हमको चाहिए, जितना चौड़ा चाहिए उस हिसाब से आप फिल कर दीजिए। मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट पूरा ही फिल कर दिया था, थोड़ा ही बचा था। और चलिए बनाएंगे दूसरा। तो यहाँ पे मैंने एक बॉटल ले ली है, बॉटल सिरप वगैरह की थी। तो हम मैंने उसको थोड़ा सा मोड़ दिया था, वो सोचा था कि अच्छा सा मोड़ने के बाद थोड़ा सा ओवल शेप में आएगा, तो इस वजह से थोड़ा सा उसको दबा दिया था, लेकिन उतना अच्छा से नहीं आया जितना मैं चाहती थी। और उसी बॉटल को एक ऊपर का साइड रिंग जैसा कट किया था, एक बिल्कुल राउंड शेप में बनाने के लिए। तो यहाँ पे भी मैं।
वही वैसा ही सेम प्रोसेस कर रही हूँ। सीमेंट मैंने फिल कर दी है और एक बॉटल लगा दी है उसी के साथ में। और और एक से दो दिनों में बिल्कुल अच्छे से कम्प्लीटली ड्राई हो गए हैं ये। और मैंने इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड किया जिससे मेरी ये बॉटल निकल सकें, लेकिन जो ये छोटे वाले थे प्लांटर के, इनकी बॉटल्स बॉटल्स नहीं निकली क्योंकि मैं इसमें ऑयल लगाना भूल गई थी। अगर आप कभी ऐसा ट्राई करते हैं तो बॉटल में ऑयल ज़रूर लगा लीजिए, जिससे बहुत ही आसानी से हमारी ये बॉटल्स बाहर आ जाएंगी और हमारे प्लांटर एकदम अच्छे से रेडी हो जाएंगे। और ये कागज़ वाला देखिए, जो हमने कागज़ से रेडी किया था, वो देखिए काफ़ी अच्छे से रेडी हो गया है और सुंदर लग रहा है। और जब हमें ये बन के कंप्लीट होगा तब तो इसका फाइनल लुक आएगा। और इन वाले के साथ मैंने काफ़ी मेहनत की, काफ़ी मशक्क़त की, उसके बाद में जाके ये निकले हैं। और निकलने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा सैंड पेपर से रब कर दिया था जिससे थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। और उसके बाद मन चाहा कलर आप जैसा आपको करना चाहें, आप जिस जो कलर आपको पसंद हो उस तरीके से आप पेंट कर सकते हैं। मैंने अपने अकॉर्डिंग जैसा मुझे समझ में आया, जैसा अच्छा लगा, मैंने पेंट कर दिया था। और कोई भी डिज़ाइन आप जैसा चाहें वैसा डिज़ाइन बनाएं। मैंने एक सिंपल सी लीफ ले ली है और सिंपल सा वाइट कलर से उसको हल्का सा पेंट करके और लीफ की डिज़ाइन बना दी है। और ये बिल्कुल क्योंकि छोटे-छोटे से प्लांटर हैं और बहुत मतलब जा, मैं ज़्यादा हाई फाई नहीं बनाना चाहती, सिंपल ही बनाना चाहती थी, इसलिए बिल्कुल सिंपल सिंपल सा रखा है। और यहाँ पे मैंने वाइट सीमेंट ले ली है और थोड़ा सा जैसे हमने पहले इसको थोड़ा सा थिक पेस्ट बनाया था, उससे थोड़ा सा हमको इसे पतला लेना है। और यहाँ पे मैंने एक टेडी बियर लिया है जो ख़राब हो गया था और इधर उधर पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना इससे कुछ किया जाए, देखते हैं क्या होता है फाइनल रिज़ल्ट। तो बस मैंने यूं ही बना दिया था इसको सीमेंट से, हम कि देखें शायद अच्छा लगे। तो बिल्कुल अच्छे से पूरा मैंने इसको कवर कर लिया है। और जैसा फिर आप उसको सेट करना चाहें उस तरीके से सेट कर दीजिए उसको, क्योंकि सूखने के बाद फिर ये टेढ़ा बेढ़ा जैसा अगर आप छोड़ देंगे वैसा ही हो जाएगा। और ये देखिए इसको सूखने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा क्योंकि ये अंदर इसकी फॉर्म वगैरह होती है तो थोड़ा सा टाइम लेती है। और तीन चार दिन सूखने के बाद अच्छे से ये देखिए अच्छा लग रहा है। और उसके बाद मैंने हल्का सा पिंक पेंट कर दिया उसको। और बस उसके बाद हम सूखने के बाद मैंने यहाँ पे वार्निश अप्लाई कर दी है, जिससे हमारे प्लांटर अच्छे से शाइन करेंगे और ज़्यादा दिन तक चलेंगे। और ये है हमारे प्लांटर्स का final look, simple and sober.
Thank you for watching video पूरा एंड तक देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तभी आप एंड तक आए होंगे। अगर एंड तक आ ही गए हैं तो please like, comment and subscribe ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा ज़रूर। Thank you for watching, bye bye.